जिस तरह से प्रहलाद के लिए उस खंभे में उपस्थित था हम अभ्यास नहीं करते हैं बस प्रेदर्शकों नमस्कार प्रकृति के गोद में जाकर के बैठना ठीक ऐसा ही एहसास कराता है जैसे बच्चा अपनी मा की गोद में बैठा हो हम प्रकृति को काटते जा रहे हैं प्रकृति का प्रतनिधित्यों करने वाले वरिक्षों को काटते जा रहे हैं और सरण भी वही मिलती हैं हमें जलाते भी वही हैं हमें पालते पोष्टे भी वही हैं भरी दो पहरी में अपने घर से तीन से चार किलोमेटर दूर आया हूँ और एक व्रिक्ष की छाओं में बैठ करके ये कारिक्रम आपके शामने प्रस्तूत कर रहा हूँ आनन्द आता है व्रिक्ष के नीचे बैठ करके आप तक अपनी बात को पहुचाना और जोतिस विद्या का प्रचार प्रचार करना कोई अधिकार नहीं है मेरा और नहीं मैं कोई जोतिस विद्या का प्रचार रखूँ ये तो सदियों से चली आ रही है एक ऐसी विद्या जो ह स्वैम वो उसके प्रत्यूत्तर में अपना कूक भर रही थी। सिधे मुद्दे पे आते हैं और अपनी बात आपके शामने प्रस्तूत करता हूँ। प्रियदर्शकों हर एक वस्तू ध्यान से समझेगा हर एक वस्तू जो प्राय हमारी नजरों से दूर दिखाई देती है। और अभ्यास के बलपर ठीक उसी तरह से बात को समझेगा ठीक उसी तरह से जिस तरह से प्रहलाद ने अपनी भक्ती के बलपर खंभे में से भगवान को अवतरित कर दिया था। आज भी प्रकृती, आज भी इश्वर उस खंभे से निकल सकते हैं। अगर आपके पास छमता है अभ्यास करिये, अगर आपके पास छमता है प्रयास करिये उन्हें बुलाने का। वो तो हर जगा उपस्थित हैं, इस वरिक्ष के खंभे में, इस वरिक्ष में भी ठीक उसी तरह से उपस्थित है, जिस तरह से प्रहलाद के लिए उस खंभे में उपस्थित था। हम अभ्यास नहीं करते हैं बस, अंतर इतना ही है, आप कमरे के अंदर हो जाएए, कमरे के ताले को बाहर से बंद कर दीजिए, और चाभी मांग लीजिए बाहर से अपने पास, और तब करना सुरू करिए, अभ्यास करना सुरू करिए, इश्वर को याद करना सुरू करिए, उसके समीप जाने का प्रयास करिए चाभी खुलेगी ताला खुलेगा जरूर खुलेगा बस अवस्था होनी चाहिए आप कितनी पराकास्था के साथ उसमें आपकी भक्ती में कितनी मजबूती है वो खंभे में से भगवान को जिस तरह से प्रहलाद ने उपस्थित किया था ठीक उसी तरह से हमारे लिए हर एक चीज जो प्रकृती के द्वारा बनाई गई है वो जरूर मिलेगी बस अभ्यास करने की देर है और अपने तप को जगाने की देर है चैत्र, वैशाक और जेस्ट माह में जन्मे जातकों के बारे में और उनके स्वभाव और प्रकृति के बारे में आज हमारी चर्चा होगी आशाड और स्रामन मास में जन्मे जातकों का स्वभाव प्रकृति और वर्ण कैसा होता है उस पे चर्चा करेंगे प्रिया दर्शकों मैंने यहां बोर्ड पे लिखा है माह जन्वफल में सिर्फ दो माहों की चर्चा करेंगे आप कारेक्रम लंबा होने की वज़ा से मैं आज सिर्फ दो माहों के जन्वफल के बारे में बताऊंगा क्योंकि कुछ लोगों का कहना था कि आपका कारेक्रम थोड़ा बड़ा हो रहा है और YouTube सायद आपको ये बताता है कि कारेक्रम छोटा बनाईए इससे व्यूज अच्छे मिल जाते हैं शायद अगर मुझे नहीं लगता अगर आपका कारेक्रम दिल्चस्प होता है तो लोग आपको जरूर देखते हैं लेकिन समय की बात तो जरूर होती है कि व्यक्ति के पास समय कितना है वो आपके कारेक्रम को समय कितना दे पाता है ठीक है मैंने लिखा है पुत्र पोत्रान वितो धर में हुआ है वो पुत्र पोत्रों से युक्त होता है उसके शंतती अधिक मात्रा में होते हैं दो से तीन से चार से पांच धर्मी होता है अर्थात धर्म का पालन करने वाला होता है धर्म में आस्था रखने वाला होता है धर्मग्य होता है अपने धर्म के प्रती रूची रख शाथी साथ वित्तनाशेन पीडितः मतलब कभी कभी जीवन में उसके ऐसे भी समय आते हैं कि वित्त का नास हो जाता है वित्त का हरन हो जाता है या कभी कभी आर्थिक नुक्षान अधिक मात्रा में उठाना पड़ता है इस वजह से कभी कभी वो अर्षपर होता है और अगल सुवर्ण स्चाल पशुखितो मतलब उसका वर्ण जो होता है वो शोने के समान होता है गौरवर्ण और पित्वर्ण को धारण किये हुए होता है आप अगर इस माह में जन में हैं और अगर आपकी प्रकृती कुछ ऐसी दिख रही है निश्चित रूप से आपके उपर इस मा कीने का प्रभाव दिख रहा है अब आते हैं स्त्रामण मास में जन्मे जातकों का श्रभाव और प्रकृती कैसी होती है एक छोटे से कारिक्रम में हम किशी भी मनुष्य के व्यक्तितों को समेटने और सहेजने का प्रयाश कर रहे हैं अगले ही पल मैंने लिखा है सुखे द अर्थात अगर आपका जन्म स्रामण महीने में हुआ है स्रामण माह में हुआ है तब आप शुख और दुख के इस्थती में अर्थात शुख आये जीवन में आपके या दुख आये आपके जीवन में दोनों में आपकी इस्थती समान होती है बराबर होती है आप बहुत ज श्रम चित्त का मतलब आपका चित्त बराबर होता है चंचल नहीं होता है आम तोर पे देखें तो कई-कई बार ऐसा होता है कि भिन महीनों में जन्मे जो जातक होते हैं वो अपने थोड़ेशे लाव और थोड़ेशे हानी से बहुत जल्दी प्रफुलित हो जाते हैं या उद होता है उसका ऐसा ही होना चाहिए अगर आपको लगता है कि आप मनुशत्य के गुण का परश पर एक तरह से दिखाएं तो उसको दिखाना चाहते हैं अपने सगे संबंधियों के साथ कुछ ऐसा बेवहार करिए कि वो आपको अगर माला पहना देता है तो भी संतुस्टी क अब यही कहती है कि सम दुख दुख और शुक में हमेशा शुक और दुख में अपने आपको बराबर का भाव रखिए अपने मनहिस्थिती को बराबर रखिए नीचे रीखा है मैंने स्थूल देह सूर उपस्च्च मतलब कि उसका जो श्वरूप होता है या देह होता है ज मतलब उसका सरीर जो होता है वो थोड़ा थुल्थुला होता है और रूपवान होता है गौरवर्ण का होता है चेहरे पे कांती होती है गौरवर्ण और पित्वर्ण का धारक होता है इस तरह से जो स्त्रावन महीने में जन्मे जातक होते हैं वो उनका शरीर कैसा होगा क्रिफ्टी का होने वाला होगा और साथी साथ दुख और शुक में या हाणी या लाव की इस्थती में बराबर इस्थती होती है उसकी, अगर इसमें कोई कि दुर्गुन दिखता है जरूर बदलिये अगर इसमें को उसको हमेशा मेंटेन करके रखिये क्योंकि या्व्यक्ति वही होता है जो अपने चुर्धा को पहचान करके उस کو हमेशा बरकरार रखता हैं कुछ इसी तरह से आज कि कारिकरम को संच्छेप में खतम करते हैं हवाय बहुत चल रही है तेजी से और बनाने में दिक्कत हो रही है आप समझ सकते हैं अब कारिकरम को यहीं समाप्त करते हैं आशा है आपके उपर इन दोनों माहों का इस जोतीशिये प्रभाव को देखा जा सकता है और निश्चित रूप से आप अपने जीवन के उपर इसे घटित होते देखते होंगे कुछ इसी तरह से आज के कारिगरम का समापन करते हैं तब तक के लिए इजाज़त दीजिए कल के लिए जरूर उपस्तित होईएगा हमारे साथ और छोटा सा समय हमारे लिए जरूर निकालिएगा तब तक के लिए इजाज़त दीजिए नमस्कार